Dear friends, myself Dr. Sachin Goswami welcome you on my YouTube channel Dr. Sachin Goswami's English classes. दोस्तों, जैसा कि आपको पता ही है कि इंग्लिश लिटरेचर की रिक्रूटमेंट के पर्पज़ से मैं आपकी तैयारी करा रहा हूँ। मेरी जो प्लेलिस्ट है UP TGT PGT KVS NVS D triple S B UGC NET के नाम से आप उस पर जाइए और सभी वीडियोस को एक बार ज़रूर देखिए। दोस्तों, गाल्सवर्दी की मैं पहले भी एक वीडियो आपको ऑलरेडी करा चुका हूं जिसमें मैंने गाल्सवर्दी की बायोग्राफी और फैक्ट्स बताए थे उनकी लाइफ से जुड़े हुए, और आज मैं लेकर आया हूं गाल्सवर्दी की ट्रिलॉजी। और दोस्तों, ये मैं आपको बताने वाला हूं TRICKY METHOD से, बहुत ही आसान से तरीके से। TRICKY METHOD से जनरली क्या होता है कि याद नहीं हो पाता, लेकिन अब TRICKY METHOD से आप समझेंगे लिटरेचर को भी तो बहुत आसानी से आपको तैयार हो जाएगा। तो किस प्रकार से आप इसकी ट्रिलॉजी के वर्क को दिमाग में बिठा सकते हैं, क्योंकि ये आता है कि फर्स्ट ट्रिलॉजी में इनमें से कौन सा वर्क है या फिर इनमें से कौन सा नहीं है, सेकंड ट्रिलॉजी का इनमें से कौन सा वर्क है या कौन सा वर्क नहीं है, और थर्ड का इनमें से कौन सा है या कौन सा वर्क नहीं है, ऐसा एग्जाम में आता है। तो ये चीज़ आपको दिमाग में बिठानी है और वो मैं बहुत ही आसान से तरीके से TRICKY METHOD से आपको बताने वाला हूँ। तो दोस्तों, गाल्सवर्दी ने की तीन ट्रिलॉजी हैं। सबसे पहली ट्रिलॉजी का नाम है द फोरसाइट सागा। जो फर्स्ट ट्रिलॉजी है इनकी, एक तो दिमाग में यही बिठाना है, फर्स्ट ट्रिलॉजी कौन सी है, द फोरसाइट सागा है। और ये जो फर्स्ट ट्रिलॉजी है ये सीरीज़ है, इसमें थ्री नॉवेल्स हैं प्लस टू इंटरल्यूड्स हैं, थ्री नॉवेल्स प्लस टू इंटरल्यूड्स। अब इनको आप कैसे याद करेंगे, जैसे कि आप यहाँ पर देख भी रहे होंगे कि ये मैंने लिखा हुआ है ticket number one, number two, number three, number four, number five, इस तरह से टिकट, ये टिकट हो गया टी आई सी ए टी, इतना दिमाग में बैठा लीजिए तो आपको इसका फर्स्ट जो ट्रिलॉजी का फर्स्ट सीरीज है द फोरसाइट सागा, ये तैयार हो जाएगा। टिकट में T for the man of property, I for Indian summer of a Forsyte, C for in Chancery, A for awakening और टी फॉर टूलेट। तो इसमें इसके अलावा अगर जो हम इसमें इंटरल्यूड की बात करें तो यहाँ पर जो सेकंड और ये फोर्थ नंबर पर आता है हमारा Indian summer of a Forsyte और इसके अलावा अवेकनिंग, तो ये इंटरल्यूड्स हैं, बाकी तीन ये नॉवेल्स हैं। तो इतना दिमाग में बैठाना है। टिकट, टिकट से आपका बिल्कुल क्लियर हो जाएगा क्योंकि वहाँ पर ये ऑप्शन में दिए होंगे सारे नाम, इनमें से कोई सा भी नाम दिया हो सकता है तो उससे आपको अंदाज़ा लगा लेना है। तो the man of property, Indian summer of Forsyte, in Chancery, awakening और टूलेट, ये इनकी फर्स्ट सीरीज, फर्स्ट ट्रिलॉजी की सीरीज में है ये, और three novels plus two interlude है। अब हम बात करते हैं साथियों सेकंड ट्रिलॉजी की। सेकंड ट्रिलॉजी का जो इनका नाम है वो है sequel to the Forsyte saga, a sequel to the Forsyte saga, a modern comedy. ये सेकंड ट्रिलॉजी का नाम है। जो फर्स्ट ट्रिलॉजी है हमारी द फोरसाइट सागा है, सेकंड है sequel to the Forsyte saga, A modern comedy. अब इसमें आप किस तरह से इनको तैयार करेंगे? इसमें आप व्हाट्सपी, व्हाट्सपी व्हाट्सएप होता है, व्हाट्सएप की तरह ही व्हाट्सपी याद रख लीजिए। व्हाट्सएप भी याद रख लेंगे तो उसके ए को गायब कर दीजिए, व्हाट्सएप। तो व्हाट्सएप आपने दिमाग में बैठा लिया तो W for the white monkey, A for a silent wooing, T for the silver spoon, S for swan song and P for passer by. इस तरह से आप इसको दिमाग में बैठा लीजिए, व्हाट्सपी, व्हाट्सपी या व्हाट्सएप। व्हाट्सएप के नाम से आपको आसानी से याद रहेगा। जैसे number one ticket, number two WhatsApp और नंबर थ्री फॉर्म। अगर जो आप इस तरह से इनको याद कर गए, टिकट, व्हाट्सएप और फॉर्म, ये तीन ट्रिलॉजी आपकी तैयार हो जाती हैं दोस्तों। टिकट, व्हाट्सएप एट एंड फॉर्म, इस तरह से आप इसको आसानी से याद कर सकते हैं। अब व्हाट्सएप किस तरह से, number one the white monkey, number two a silence wooing, number three the silver spoon, number four swan song, number five passer by. और दोस्तों ये दिए हुए होंगे ऑप्शन में तो पहचानना आसान हो जाएगा अगर जो ट्रिक दिमाग में है। देखो याद कर लेते हैं, दैट इज गुड थिंग, और याद करके हर कोई जाता ही है, कोशिश करता है। और मैं भी ये नहीं कहता कि आप बिल्कुल ट्रिक पर ही बैठ जाएं, आप याद करें, समझें उसको। अगर जो लेकिन एक परसेंट एग्जाम में भूल जाते हैं याद करा हुआ, तो आपको कम से कम ये TRICKY METHOD तो याद होगा, टिकट, व्हाट्सअप एंड फॉर्म। आप सोचेंगे हाँ सर ने बताया था, टिकट बताया था, व्हाट्सअप बताया था, फॉर्म बताया था, उसके हिसाब से आप उसको फिट करके देख लेंगे। तो WhatsApp the white monkey, A a silent wooing, T for the silver spoon and S for swan song and P for passer by. इस तरह से आप इसने सेकेंड ट्रिलॉजी आपने याद, याद करी, ठीक है, जो मॉडर्न कॉमेडी है। इसके अलावा थर्ड ट्रिलॉजी, थर्ड ट्रिलॉजी इसका, इसको हम रेफर करते हैं the end of the chapter के नाम से, the end of the chapter के नाम से। और F O M form, form याद रख लेना। और इसमें क्या करना है आपको, number one flowering wilderness, flowering wilderness number one, form F, F stands for flowering wilderness, O for over the river and M for maiden waiting. ये थर्ड और लास्ट ट्रिलॉजी है गाल्सवर्दी की। तो दोस्तों एक बार मैं फिर से रिपीट करता हूँ, बहुत आसानी से मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। और ये गाल्सवर्दी ने थ्री ट्रिलॉजीज लिखी हैं। नंबर वन जो हमारा द फोरसाइट सागा है, और इसको आप याद रखें टिकट के नाम से। टिकट के नाम से इसमें तीन हमारे नॉवेल्स आते हैं, दो इंटरल्यूड्स आते हैं, the man of property, Indian summer of a Forsyte, Enchanting awakening और टू लेट। ये वर्क है टिकट, इसके नाम से इसको दिमाग में बिठा लें। सेकंड ट्रिलॉजी जो है ये sequel to Forsyte saga, a modern comedy है, और इसको आप दिमाग में बिठा लें व्हाट्सएप के नाम से। WhatsApp, the white monkey, a silent wooing, the silver spoon, swan song and passer by. और थर्ड ट्रिलॉजी को आप दिमाग में बिठा लीजिए फॉर्म के नाम से। Form stands for F for flowering wilderness, O for over the river, M for maiden waiting. This one is the third and last trilogy by Galsworthy. तो अगर जो आपने टिकट, व्हाट्सएप एंड फॉर्म ये तीन याद कर लिए, टिकट, व्हाट्सएप एंड फॉर्म, तो मान के चलिए कि आपकी ट्रिलॉजी तैयार।
जो JOHN GALSWORTHY की ट्रिलॉजी है वो तैयार हो जाती है, क्योंकि उनमें से यही क्वेश्चन आता है कि इनमें से कौन सी है या कौन सा नहीं है, इस तरह से आता है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आपको ये वीडियो समझ में आई होगी और अच्छी लगी होगी। दोस्तों अगर आपको मेरी वीडियोस पसंद आ रही हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए अगर आपने अभी तक भी नहीं किया है, और वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट करना ना भूलें। साथियों आपका एक छोटा सा कमेंट जो है वो मुझे प्रोत्साहित कर सकता है, एनकरेज कर सकता है कि मैं आगे भी आपके लिए इस तरह की वीडियोज़ लेकर आता रहूँ। Thank you very much. Yours Dr.Sachin Goswami.